हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग आज मैं आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ बिल्कुल पर्फेक्ट चाय बनाने के लिए चार सिक्रेट टिप्स को तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैंने लिया है एक पैन इसमें मैं डालूँगी देड़ कप पानी क्योंकि मुझे दो कप चाय बनानी है तो उसके लिए मैं डेड़ कप पानी ले रही हूँ और जब पानी में बबल साने लगेंगे जैसे ही आप इसमें आप अपने मसाले इसमें आड़ करें मैंने इसमें डाली है दो इलाइची वो भी कूट के और अधरक अधरक को भी हम कूट के डालेंगे इस तरीके से मैंने कूट लिया और इसमें डाल दिया तो सबसे पहले हम यह गैस का फ्लेम तेज करके इसका फ्लेवर इसके पानी के अंदर लाना है आप यहाँ पे लॉंग काली मिच का भी यूज कर सकते हैं तो जब इसके अंदर मसालो का फ्लेवर आ जाए तब हम इसमें आड़ करेंगे चाय पती और आप देख रहे हैं जैसे ही मैंने इसमें डाली वैसे ही ये एकदम से उपर उठके आई ये बहुत जरूरी है इसी तरीके से ये अपना फ्लेवर एकदम से उसमें छोड़ती है तेज पानी में जब हम खौलते वे चाय पती डालेंगे एकदम फ्लेवर उपर आएगा और चाय पती के साथ में एड़ करेंगे चीनी चीनी कभी भी आप दूद के साथ में ना डालें वो दूद को पतला कर देगी तो ये एक तो ट्रिक है जिनका ध्यान अगर आप रखेंगे तो चाय बहुत ही परफेक्ट बनेगी और एक सबसे इंपोर्टेंट बात अगर आपका दूद फ्रिज में रखा है तो पहले उसको बाहर निकालके रखें तो वो रूम टैंपरेचर पर आ जाए तब उसको चाय में इस्तमाल करें क्योंकि अगर हम ठंडा ही दूद डालेंगे डारेक्ट इसमें तो क्या होगा कि इसमें से जो घी की ड्रॉप्स हैं तो चाय के ऊपर आ जाएंगी और वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेंगी देखने में और एक इंपॉर्टेंट बात कि जब चाय आपकी बनने आ जाए आप उसमें दूद डाल दें उसके बाद ये काम आती है हमारी एक इस्पुन तो एक इस्पुन की हैल्प से उसको इस तरीके से ब्लेंड करें ब्लेंड करने से क्या होता है उसमें चाय में एक टैंपरेचर बना रहता है और उसमें ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है इससे टेस्ट भी इसका बहुत ही बड़ी हात है आप देखते हैं न कहीं पर भी आप बाहर चाय पीदें तो वो उसको ये करची से चलाते रहते हैं तो बस यही इसमें एक ट्रिक है तो चलिए आप बन गई है आप कर लेते हैं हम इसे अपने कप के अंदर तो मैं इसे डाल ली हूँ कप में और बस एक और इसमें ट्रिक लास्ट बची है जो अभी आप देखेगा कि वो ट्रिक बहुत ही ज़्यादा यूस्फुल है तो मैंने चाय इसमें कर ली है अपने कप के अंदर और अब हम क्या करेंगी मेरे पास है थोड़ा सा इलाइची और दालचीनी का पॉडर जो हलका सा वन वन पिंच में इसके उपर स्पेंकर कर रही हूँ बस अब जब आप कप लेके और इसको पीएंगे तो बस आपके नोस के पास में जादी जो इसमें से अरोमा आएगा ना फ्लेवर वो बहुत ही मस्त होगा तो कैसी लगी आपको यह ट्रिक बताईएगा जरूर और पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक कि लिए बाई बाई टेक क्यार